दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में baba bharthari dham के दर्शन कराने वाला हूं, जो कि है सरिस्का के जंगलों में, और मैं आपको bhartari बाबा की पूरी कहानी भी यहाँ पे सुनाने वाला हूँ। तो देखते रहिए मेरे इस वीडियो को। एक समय श्री गोरखनाथ जी अपने शिष्यों के साथ भ्रमण करते हुए उज्जैनी के राजा श्री भर्तृहरि महाराज के दरबार में पहुंचे। राजा भर्तृहरि ने गुरु गोरखनाथ जी का भव्य स्वागत और अपार सेवा की।
दोस्तों please subscribe Travfoodie channel और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।
राजा की सेवा से श्री गुरु गोरखनाथ जी अति प्रसन्न हुए। श्री गोरखनाथ जी जब अपने शिष्यों के साथ जाने लगे तो राजा ने उनको श्रद्धापूर्ण नमन और प्रणाम किया। गोरखनाथ जी उसके अभिवादन से बहुत गदगद हो गए। तभी उन्होंने झोले में से एक फल निकालकर राजा को दिया और कहा, यह अमर फल है, जो इसे खा लेगा वह कभी बूढ़ा नहीं होगा, कभी रोगी नहीं होगा, हमेशा जवान व सुंदर रहेगा। इसके बाद गुरु गोरखनाथ तो अलख निरंजन कहते हुए अज्ञात प्रदेशों की यात्रा के लिए आगे बढ़ गए। उनके जाने के बाद राजा ने अमर फल को एकटक देखा। उन्हें अपनी पत्नी से विशेष प्रेम था, इसलिए राजा ने विचार किया कि यह फल मैं अपनी पत्नी को खिला दूं तो वह सुंदर और सदा जवान रहेगी। यह सोचकर राजा ने वह अमर फल रानी को दे दिया और उसे फल की विशेषता भी बता दी। लेकिन अफसोस, उस सुंदर रानी का विशेष लगाव तो नगर के एक कोतवाल से था, इसलिए रानी ने यह अमर फल कोतवाल को दे दिया और इस फल की विशेषता से अवगत कराते हुए कहा कि तुम इसे खा लेना। इस अद्भुत अमर फल को लेकर कोतवाल जब महल से बाहर निकला तो सोचने लगा कि रानी के साथ मुझे धन दौलत के लिए झूठ मूठ ही प्रेम का नाटक करना पड़ता है, इसलिए यह फल खाकर मैं क्या करूँगा। कोतवाल ने सोचा कि इसे मैं अपनी परम मित्र राज नर्तकी को दे देता हूँ, वह कभी मेरी कोई बात नहीं टालती है और मुझ पर कुर्बान रहती है। उसने वह अमर फल अपनी उस नर्तकी मित्र को दे दिया। राज नर्तकी ने कोई उत्तर नहीं दिया और अमर फल अपने पास रख लिया। कोतवाल के जाने के बाद उसने सोचा कि कौन मूर्ख यह पापी जीवन लंबा जीना चाहेगा, मैं अब जैसी हूँ वैसी ही ठीक हूँ, लेकिन हमारे राज्य का राजा बहुत अच्छा है। यह सोचकर उसने किसी प्रकार से राजा से मिलने का समय लिया और एकांत में उस अमर फल की विशेषता सुनाकर उसे राजा को दे दिया और कहा, महाराज आप इसे खा लेना क्योंकि आपका जीवन हमारे लिए अनमोल है। राजा फल को देखते ही पहचान गए और सन्न रह गए। गहन पूछताछ करने से जब पूरी बात मालूम हुई तो राजा को उसी क्षण अपने राजपाट सहित रानियों से विरक्ति हो गई। इस संसार की मोहमाया को त्याग कर भर्तृहरि महाराज वैरागी हो गए और राजपाट छोड़कर श्री गुरु गोरखनाथ की शरण में चले गए। उसके बाद उन्होंने वहीं वैराग्य पर सौ श्लोक लिखे, जो कि वैराग्य शतक के नाम से प्रसिद्ध है। उससे पहले अपने शासनकाल में वे श्रृंगार शतक और नीति शतक नामक दो सांस्कृतिक काव्य लिख चुके थे। तो दोस्तों, ये थी बाबा bhartari की कहानी। यदि आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.